धन तेरस दोहजार बीस का पूजा मूरत आप सभी को दीपावली की धेर सारी शुबकाम नाए दीपावली हिंदोओं का सबसे एहम तयोहार है यह पर्व प्रतिवर्ष कार्थिक मास की अमावसया को मनाया जाता है मानताओं के अनुसार यह पर्व श्रीराम सीता मैया और लक्षुमर्ण जी के लंकापती रावन पर विजय हासल करने के बाद अपने घर अयोध्या लोटने की खुशी में मनाया जाता है वे वापिस लोटते थे तो नगरवासियों ने घर घर दीब जला कर खुशिया मनाई थी आज हम आपको दिवाली का पहला दिन धन्तेरस की पूजा और मुरत के बारे में बताएंगे धन्तेरस का महत्व कार्तिक मास के कुरुष्ण पक्षकी तरयोदशी के दिन भगवान समुद्र मन्थन के दोरान भगवान धन्वन्तरी अपने हातों में अमुरुद कलश लेकर प्रकट हुए थे यह भी मान्यता है कि चिकिस्अ विज्ञान के प्रसार के लिए भगवान धन्वन्तरी ने अउतार लिया था इन्हे पीतल पसंद है इसलिए धन्तेरस को पीतल या अन्यकिसी धात्यु के सामान खरी दे जाते है पोराणिक मान्यताऊं के अनुसार धन्तिरस के दिन लक्षुमी पूजन करने से धन धान्य की कमी नहीं होती और लक्षुमी गणेश की प्रतिमा भी इस दीन घर में लानी चहिए धन्तिरस के दीन संध्यकाल मी दीपक जलाने की भी प्रथा है इसे यम दिपक भी कहते है जो यमराज के लिए जलाया जाता है जिससे अकाल मृत्यू को टाला जा सके धंतेरस का मूरत इस साल धंतेरस का शुबमूरत 13 नवंबर को शाम पाच बचकर 28 मिनिट से लेकर पाच बचकर 69 मिनिट के बीच है तो इस दिवाली को अपने परिवार वालों के साथ खुशी से मनाई है आपको दिपावली की देर सारी शुब काम नाएं